हलो फ्रेंज, तो आज मैं आपके साथ में शेर करने जा रही ही बहुत जाधा क्रिस्पी, क्रंची मेथी वड़े की रेसिपी सर्दियों का मौसम आ चुका, और इस मौसम में बाजार में बहुत ही अच्छी ताजी हरी मेथी आती है तो हरी मेथी के आज हम बनाएंगे बहुती क्रिस्पी क्रंची मेथी वड़े साथ में एक ऐसी चटनी की रेसिपी दूँगे जिससे इस वड़े का स्वात दुगना हो जाएंगा तो उम्मीद करती हूँ आपको मेरी रेसिपी पसन हैंगे इसे भी पसंद है तो प्लीज मैं चैनल को लाइक किजे शेर किजे सबस्क्राइब किजे सबसे पहले हम हरी मेथी लेंगे ये एक गड़ी लिए लगपक 200 ग्राम इसे पत्तों पत्तों में हम तोल लेंगे 2-3 पानी से वश करेंगे और फिर निथार लेंगे इसमें पानी नही और अरग होता है और सारा निकल लिए तो बस इसी तरह से हमें कटकर लेना है रफली priestam उसमें हम क्या करेंगे थोड़ा शे मामक ढालेंगे की वटे बलस्पून हम लेम जूज दालेंगे येले टेंदेर का जितना कड़वापन है निकल दोना नमक से पूरा mix कर लेंगे ताके हम 5 से 10 मिट इसे रखेंगे तो ये अच्छी तरह से soft हो जाए और इसका कड़वा पानी निकल जाए 10 से 15 मिट रख देंगे आप mix का जार लेंगे इसमें 1 teaspoon 0 लेंगे 1 teaspoon soft लेंगे 1 tablespoon साबुत धनिया लेंगे जिससे बहुत ही बढ़िया flavor आएंगा थो और इसे जो है तो मोटा मोटा दरदरा पीस लेंगे अगर छनी बत्ता हो तो आप छनी बत्ते में भी कूट सकते हो लेकिन यहां पर ध्यान देने वाली बात कि इसमें बिल्कुल यूटर इस्तिमाल करके इसका पेस्टर नहीं बनाना इसी तरह से दरदरा रखना है ताकि व 5 टेबल स्पून लिए अगर आपको डालना हो तो दाल सकते वरना स्किप भी कर सकते है नमक लेंगे अपने से अनुसार हाफ कप भर कर जो है तो इसमें हम water दालेंगे लेकिन थोड़ा-थोड़ा करके हम water दालेंगे अगर मोंग डाल में पानी ज़ादा रहे जाएंगा ना तो फिर हमें water कम डालने की ज़रूरत है हमने अच्छी तरह से मोंग डाल को निधर करके लिए है अब इसमें हमाई लगबग आधा कप हमने इसमें पानी यूस की है इन दोनों के अच्छी तरहां से mix करेंगी जितने भी जो बेसन में के लम से नों सारे निकल जाने चाहिए और अच्छी तरहां से mix करके इसे smooth बनाना है ताकि यह जो है तो बहुत ही smooth और एकदम perfect बने तो य हम इसमें अभी मेथी भी मिलाएंगे न तो मेथी से और जादा पानी चोड़ता है तो यहाँ पर मेथी हमारी बढ़िया तरीके से भीग करके ready हो चुकी तो अब इसे भी हातों से अच्छी तरहां से निथार लेंगे ताकि इसका जितना भी कड़वा पानी हो सारा इस तरह से निकल जाए निथार के हमें लेना यह पानी लेंगे तो मेथी थोड़ी कड़वी होती है तो वड़ा भी थोड़ा कड़वा लगेंगा तो इस तरहां से हम लेंगे अब इसमें हम दालेंगे एक चौप अनियन को हमने कद्दू कस किया कद्दू कस किया वह लिए अगर आ अबिन सारी चीज़ों को अच्छी तरहां से हमें मिक्स करना है अच्छी तरहां से मिक्स इसिलिए हम करेंगे ताकि मेथी जो कारें लिधी की अंदर बहुत सारा पानीद निकलेंगा क्यूंकि यसमें हमने वगए लाल घे हम और पतला हो झाएगा इसके बाद में हमने जो पीसा हुआ मसाला है तो वो भी हम इसमें मिक्स कर लेंगे अच्छी तरहां से हमें मिक्स करना है ताके मसाला मेथियों को बहुत बढ़िया तरीके से जो है तो लग जाए और इसकी consistency आप देख लीजिए इस तरहां की consistency हमें चाहिए अब हम क्या करेंगे दो गिलास लेंगे और गिलास को आईलिंग कर लेंगे एक बरश लेंगे और उसे आईलिंग कर लेंगे ये step करना बहुत ज़्यादा जरूरी है क्योंकि अगर हमें इसे आईलिंग नहीं करेंगे तो ये फिर वड़े का बैट बैटर इसमें दाल देंगे इसके thickness देख लिए पस इतनी thickness वाला बैटर हमें चाहिए क्योंकि एक दम पतला रखेंगे तो ये फूल कर ढोकले की तरह हो जाएंगा अब इससे डैब डैब करेंगे अब हम क्या करेंगे इसे steam देंगे तो steam देने के लिए एक कड़ाई लेंगे कड़ाई में एक गिलास हम water दालेंगे और इसे धक कर पकने देंगे अगर इसमें गिलास ना बैठे तो कोई आप बगोने में भी रखकर इसे 15-20 मिट पका सकते हो अब इसके चटनी बनाएंगे पकने के लिए हम छोड़ देंगे इसमें एक मिक्सी कजार लेंगे थोड़ा सा फूदी ना लेंगे चार से पाच या आठ कलिया लस्टून के लेंगे तीन हरी मिर्च लेंगे 20 स्पून जीरा लेंगे 2 टेबल स्पून धनिया लेंगे नमक दालेंगे अपने सुआत के मन जूसना हो तो आप दहीं भी इस्तेमाल कर सकते हो इसे एक दम फाइन पेस्ट बना लेंगे एक दम फाइन बनाना आगर आपको पतली चटनी चाहिए तो आप इसमें जो है तो वाटर और बहुत ही बहतरी बहतरीन चटनी रेटी है अब हम देखेंगे कि हमारे वड़े का जो है तो बनाया कि नहीं तो देखिए कितना अच्छा फूल करके रेडी हो चुका था यहां पर हमने 20 मेट फूल फ्लेम पर इसे रखा और यह बहुत बढ़िया तरीके से स्टीम हो चुका था अब इसे हम बाहर निकाल के आधा घंटा रखेंगे यह ठंडा होने देंगे एक निकल के रेडी हो है अब इसे कट कर लेंगे एक बात यहां पर यह भी जो बिगनर है जिने वड़े बनाना नहीं आता तो वो इन वड़ों को बहुत ही आसानी से बना सकता है क्योंकि इसका शेप भी बहुत अच्छा आता है परफेक्ट गोल गोल और जो है तो इसे बहुत पतले भी हम कट कर सकते हैं जितना जादा आप ठंडा करोंगे उस हिसाब से बहुत अच्छे इसे कट कर सकते हैं क्योंकि पतले पतले भी कट कर सकते हैं गरम गरम में आप कट करोंगे नो तो वह ही पर तूट जाएंगे तो यहां पर हम सारे वड़ों को कट करके रख दिया बस medium to low flame पर इस अच्छी तरहां से fry कर लेंगे, एकदम full flame पर नहीं करेंगे 2-3 मिट में हम इसे पलट देंगे, 8-10 मिट में बहुत ही अच्छे ये वड़े crispy बनकर ready हो जाते हैं अब हिने जो है तो हम पलट देंगे, अब यहाँ पर 8-10 मिट हो चुके थे जो हमारे वड़े है बड़िया तरीके से जो है तो fry होकर ready हो चुके थे second batch भी हम इसी तरीके से जो है तो fry कर लेंगे बहुत ही आसानी से बनते हैं बहुत जादे crispy क्रंची बनते हैं एक पर इन वड़ों को ज़रूर ट्राइ किजेंगा तो यहाँ पर हमारे वड़े fry होकर ready हो चुके थे अब एक serving dish लेंगे और हम निकाल लेंगे जो हमारा second batch है वो भी इसी तरह से जो है तो fry कर लेंगे यहाँ पर जितने पी बैच आपको बनाना जितने जादे आपको वड़े बनाना है fry कर सकते हो तो आप एक serving dish लेंगे और हम यहाँ पर वड़े सर्फ करेंगे यकीन मानिए अब गाईस बहुत ज़्यादा लजीज और क्रिस्पी बनकर ready होते है ताए होप गाईस आपको यह वड़े की रेसिपी पसन आई हो अगर आपको यह रेसिपी पसन है तो प्लीज में रीक्वेस ज़रूर से में चैनल को लाइक कीजिए शेर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए साइट में जो बेल बटन आता है उसको और पर क्लिक कर दीजिए ताकि आने वाले हरा अमेजिंग से वीडियो का जो है तो नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे तो वीडियो वाच करने के लिए शुक्रिया गई सो चलिए फिर हम अपने नेक्स रेसिपि मिलते हैं तब तक लिए बाय बाय टेक कर अला